प्यारे प्यारे छात्रों, और मैं समझता हूं कि आप लोग बहुत ही शानदार होंगे। और पेपर देख करके मुझे लगता है कि दिल जो है आप लोगों का गार्डन गार्डन हो गया होगा, मतलब मज़ा आ गया होगा पेपर देख करके, फोड़ फाड़ के पेपर आए होंगे।
गार्डन गार्डन हो गया।
अच्छा, क्योंकि पेपर को अगर हम देखें, General Paper वाले के बारे में अगर हम बात करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त। और जैसे कि पेपर आप लोग देने जा रहे हैं तो ये जायज़ सी बात है, आपने पिछले क्वेश्चन पेपर को भी रिव्यू किया होगा तो उससे आपको पता चल गया होगा कि पेपर कैसे आ रहा होगा, और उसी पैटर्न पर आज का भी क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ देखने को मिलता है। अगर हम लैंग्वेज से स्टार्ट करते हैं तो पहले अगर हम बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज का क्वेश्चन पेपर आपके सामने दिख रहा है। फटाफट जल्दी के साथ में सेशन को शेयर कर दो जिससे कि सभी लोगों के पास ये क्वेश्चन दिख जाए। अब यहाँ पर हम आप लोगों के सामने शुरू करने वाले हैं, एक एक क्वेश्चन का उत्तर देंगे। अब पहला प्रश्न आप लोगों के सामने पूछा गया है, चलिए सर शुरू करिए जरा क्वेश्चन को।
कि
If is a May,
if it is May then the previous month है। मई के पहले इन्होंने कहा कि बताओ एक महीना होता है मई, जिसे हम हिंदी में मई कहते हैं, इसके पहले क्या आएगा?
हाँ
तो डेफिनेटली बात है अप्रैल आएगा। क्या आएगा? अप्रैल।
भाई पता है कि नहीं पता, सही बताना।
बताओ <laughs> बताओ पता है या नहीं? तो डेट is called क्या आएगा?
मतलब गवर्नमेंट भी चाहती है कि आप लोग पास होकर के नौकरी करो।
अप्रैल आएगा। करो, ठीक है।
देखो अगला प्रश्न है,
अगला क्वेश्चन देखना। अगला इन्होंने पूछा कि बताइए स्प्रिंग कम्स बिफोर, मतलब जो स्प्रिंग है वो किससे पहले आता है भाई?
बसंत का मौसम जो है किससे पहले आता है भैया? बसंत से पहले क्या आता है?
ठीक है, अब आपको बताइए ये क्या होगा? विंटर।
विंटर।
क्या हो जाएगा? विंटर, कि विंटर से पहले आता है।
विंटर। और विंटर
अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे और एक बहुत इजी क्वेश्चन इन्होंने पूछा कि बताओ मम्मी के पापा को क्या कहते हैं, कि what we called the father of our mother. तो भैया आपको पता है, चाहे वो पापा के हो चाहे मम्मी के हो, दोनों कहलाते हैं ग्रैंडफादर।
मम्मी के पापा को,
क्या कहलाते हैं? ग्रैंडफादर। यहाँ पर लिखा ग्रैंड ग्रेट ग्रैंडफादर, मतलब भाई साहब ये तो बहुत ऊपर चले गए परदादा के बारे में।
परदादा के बारे में,
तो ऑब्वियस सी बात है, हम ऐसे नहीं कहते, ओनली क्या कहते हैं? ग्रैंडफादर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ग्रैंडफादर कहा जाता है। अब अगली क्वेश्चन उन्होंने पूछा
और यहां पर दिया गया है मैटरनल ग्रैंडफादर।
मैटरनल ग्रैंडफादर, तो मैटरनल ग्रैंडफादर नहीं कहते हैं, ओनली ग्रैंडफादर ही कहते हैं।
हम्म
ठीक है, अब देखना बात को आगे। लिखा हुआ है sisters daughter is called as, की सिस्टर की जो सिस्टर की डॉटर रहती है, मतलब कहना चाह रहे हैं कि आपकी भांजी की बात हो रही है, तो इसे हम नीस कहते हैं, आप सभी लोगों को पता होगा। सिबलिंग्स का तो मतलब होता है भाई बहन, ठीक है, भाई बहन हो जाते हैं जो रियल भाई बहन ब्लड होता है।
मतलब हाँ, जो
कजन का मतलब आप सभी लोग जानते हैं, आपके चचेरे भाई बहन जो भी होते हैं।
चचेरे भाई बहन।
इनके यदि सिस्टर्स के डॉटर को हम कहना चाहें कि मतलब आपकी बहन की जो बेटी होगी उसको आप क्या कहेंगे, उनको हम नीस कहते हैं। ओके, तो पहला क्वेश्चन तो ये आपके पास आ जाता है, क्या होगा? नीस होगा। ठीक है, ये आ, सर ये मेन एग्जाम है या प्री? भाई ये General Paper है, मेन है पेपर।
नहीं प्री नहीं, ये मेन है, मेन है।
ठीक है, ये स्पेसिफाइड पूछ रहे होंगे, तो ये स्पेसिफाइड नहीं है, ये जनरल है।
हाँ
ठीक है, स्पेसिफाइड पेपर इंग्लिश का भी होगा इसके सेशन के जस्ट ठीक बाद। इन्होंने अगला क्वेश्चन पूछा हमसे, क्या पूछा? बहुत सिंपल से पूछा, लिखा हुआ है कि beauty is a gift of God. अब पढ़ाया है इसे, इतना समझाया, इस क्वेश्चन में तो गलती होना नहीं चाहिए। ब्यूटी क्या है आपका? अनकाउंटेबल नाउन, और अनकाउंटेबल नाउन का मतलब क्या हो गया सर? वो
ओके, एक मिनट रुक जाओ, थोड़ा सा कभी कभी जो है
आ, मतलब हम एनर्जेटिक हैं, बोर्ड हमारी एनर्जी को देख नहीं,
वेट करने के लिए। कई बार नहीं नहीं नहीं, बात यह है ना, कई बार क्या होता है, ये हम तेज होते हैं, ये स्लो हो जाता है।
स्लो जाता। वो हिंदी के पीछे भाग रहा है सर, हिंदी आए हिंदी आए। तो आपको पता होना चाहिए, यहाँ से लिखा हुआ है beauty is a gift of God. Beauty क्या है आपका? अनकाउंटेबल नाउन। और अनकाउंटेबल नाउन का मतलब क्या होता है?
एग्जाम तो आपका मेन ही है ये।
जीरो। सर अनकाउंटेबल नाउन का मतलब क्या होता है?
हाँ
जीरो। तो आर्टिकल ए एन तो आ नहीं सकता।
हाँ,
और यहाँ पर जनरल सेंस में ब्यूटी की बात हो रही है, यदि द ब्यूटी लिख दिया तो इसका मतलब पता समझ रहे हो, या तो पर्टिकुलर ब्यूटी की बात कर रहे हैं या फिर द ब्यूटीज लिखना पड़ेगा तो सुंदरियों की बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर सुंदरियों की बात नहीं हुई, सिर्फ सुंदरता की बात हुई है। तो आंसर आपको पता ही है। वैसे सर सुंदरिया और सुंदरता के बीच में डिफरेंस है, बहुत ज्यादा डिफरेंस है।
नन ऑफ the, बहुत ज़्यादा।
अब आगे चलते हैं। इन्होंने सिंपल सा क्वेश्चन पूछा कि Rajan is selected as an, आपको पता है I MBBS doctor होगा, कि एक एमबीबीएस डॉक्टर की तरह वो क्या हो चुका है सिलेक्टेड, तो दामत लगा देना, ठीक है, क्योंकि पोस्ट के एमबीबीएस डॉक्टर सिंपल सी बात हुई है, एक पोस्ट के बारे में हम बता रहे हैं।
पोस्ट के बारे में जब भी आता है ज़्यादातर।
अब आपको पता है यहाँ पर इन्होंने, ठीक है, एक बार और व्यू कर लेंगे, ठीक है, एक बार व्यू कर लेंगे, ठीक है। अब आता है which of the following is not a pearl of grocery store. Grocery store का मतलब बताइए क्या होगा? Leather is not part of a,
हम्म,
एक बार देख लेंगे उसे क्या कहेंगे।
ठीक है,
अब एक बार यदि आप कहेंगे तो इसको कौन सा इसमें
बहुत सिंपल पेपर आया है। हाँ,
आ,
ये वाला है ना, स्प्रिंग कम्स बिफोर
ये वाला मुझे समर है ही नहीं, एक बार एक बार देख लेना है सेकंड वाले क्वेश्चन में, स्प्रिंग कम्स बिफोर मतलब जो बसंत है वो कब आता है।
मार्च अप्रैल मई जो है जून जुलाई अगस्त जो होता है समर होता है।
तो एक बार इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, सेकंड वाले क्वेश्चन को कोई डाउट है तो बता देंगे आपको, ठीक है।
समर ऑप्शन में नहीं।
अब इन्होंने अगला क्वेश्चन पूछा कि which of the part of grocery grocery store, तो आपको पता है ग्रोसरी स्टोर का पार्ट क्या नहीं होता है, लेदर ग्रोसरी स्टोर का पार्ट नहीं होता, क्योंकि ग्रोसरी स्टोर का मतलब है जहाँ खाने वगैरह का सामान मिलता है, जैसे शुगर है, वीट वगैरह है, तो ये क्या हो जाएगा, लेदर हो जाएगा। अब एक question, which of the following is not a continent, बताइए कॉन्टिनेंट कौन सा नहीं है, ऑस्ट्रेलिया, अरब, एशिया।
अब यहाँ पर पूछा गया है कॉन्टिनेंट कौन सा नहीं है। सिंपल क्वेश्चन, आपको पता ही है कि एशिया जो है अपने आप में महाद्वीप है और जो ऑस्ट्रेलिया है ये भी महाद्वीप है, लेकिन यहाँ पर अगर कॉन्टिनेंट के रूप में नहीं आता है तो लैंडलॉक के रूप में कौन सा आ जाता है, अरब आ जाता है। यहाँ पर अरब हो जाएगा तो ये हो जाएगा कॉन्टिनेंट नहीं है, अरब जो है कॉन्टिनेंट नहीं है, बाकी ये सारे हैं, तो बी इसका आंसर हो जाएगा, ये सारे गलत हो जाएंगे।
और यदि जो कह रहे हो भैया वो ग्रैंडफादर ही होता है, मैटरनल ग्रैंडफादर नहीं होता, तो आप लोग अपनी नॉलेज को एनहेंस कर लें, ठीक है, किसी पे क्वेश्चन उठाने से पहले।
चलिए जरा जरा हिंदी वाले क्वेश्चन को हम पढ़ लेते हैं, हिंदी वाले पार्ट को जरा देख लेते हैं। हिंदी वाले में क्या रहा है क्वेश्चन आपके सामने बड़ा ही, ये क्या हुआ, ओके, पूछ रहा है कि या आ, आपके सामने है या, पा और घा में से क्या है, या, धा, कुछ देखना साफ दिख रहा है आपको, है? या, घा और धा। अगर हम बात करते हैं यहां पर कौन सी ध्वनि महाप्राण है, तो महाप्राण ध्वनियों के अंदर आप सिंपल सी बात समझिएगा, महाप्राण ध्वनियों में दो आती हैं, मतलब दो प्रकार की ध्वनियां आती हैं। ऐसी ध्वनियां जो कि दूसरे नंबर पे आए और चौथे नंबर पे आए। दूसरे और चौथे में कौन सा आता है? दूसरे और चौथे वाली सभी ध्वनियां क्या होती हैं? महाप्राण होती हैं। जैसे अगर हम यहां पर ख रखते हैं, गा नहीं रखेंगे फिर घा रखेंगे, ठीक है, तो ये क्या होगा? खा भी होगा और घा भी होगा महाप्राण। फिर अगर यहां दिया गया धा, तो धा भी क्या होगा हमारा? धा जो होगा ता, था, दा और धा, उसके बाद क्या होगा? ना। तो सिंपल सी बात देखो, ता वाला महाप्राण नहीं होगा, था वाला महाप्राण होगा, दा वाला महाप्राण नहीं होगा, धा वाला महाप्राण होगा। तो यहां पर अगर आपको घा और धा दिख रहा है, घा और धा ही है ना, देखना जरा कि कुछ और है, नहीं दो दिए है ना, एक ये है एक ये है, क्लियर देखना जरा क्या है। अगर आपको नजर आ रहा है तो एक बार बता दीजिएगा इसमें क्या होगा, घा है कि धा, मुझे थोड़ा सा इसमें फट रहा है जरा। हाँ एक मिनट चेक करवाएंगे जरा क्वेश्चन कि थोड़ा सा मैं एक बार चेक भी कर लूँ। है इसमें तीन दिए हैं ना, घा है या धा है ना, घा और धा है। तो देखो ऊपर घा भी आ रहा है और धा भी आ रहा है, तो दोनों ही हमारे क्या हो जाएंगे, इसमें महाप्राण ध्वनियों में आ जाएंगे। इसका मतलब ए भी हो जाएगा और सी भी हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, एक से अधिक हो जाएगा उत्तर, एक से। हाँ अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने दिया गया है, किस ध्वनि को अनुस्वार कहा जाता है? देखो स्वतंत्र रूप से जो उच्चारित होती हैं ध्वनियां उनको हम नहीं कहते हैं। व्यंजन के बाद आने वाली जो ध्वनियां होती हैं, व्यंजन के बाद जो आने वाली ध्वनियां होती हैं वो विसर्ग।
सर एक क्वेश्चन को मैं इनको क्लियर करना चाहता हूँ कि हो सकता है कि उसको बीपीएससी क्या कंसीडर करेगा, मैं उसको बता देता हूँ।
हाँ हाँ।
जैसे कि आपके पास एक डाउट आया, डाउट है कि आ, आपका कि जनरली हम what we call the father of our mother.
हम्म हम्म
तो जैसे कि आप यदि फादर, चाहे हम फादर ऑफ फादर की बात करें, चाहे हम द मदर ऑफ फादर की बात करें, मतलब चाहे पापा के फादर की बात करें, मम्मी के फादर की बात करें, दोनों को ही हम ग्रैंड फादर कहते हैं।
चाहे यदि हम बात करें स्पेसिफिक केस में, यदि मदर के फादर की बात करें तो मैटरनल आप लगा सकते हैं, और पापा की बात करें तो आप इसमें यूज कर सकते हैं, पैट्रियार्की यूज कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर बात करें, यहाँ पर ग्रैंडफादर भी दे रखा है और मैटरनल ग्रैंडफादर भी दे रखा है, तो ग्रैंडफादर हम दोनों को ही कह सकते हैं और मैटरनल ग्रैंडफादर भी कह सकते हैं। अब देखिए यदि आंसर मोर देन अबव हो सकता है, लेकिन अब डिपेंड करेगा कि ग्रैंडफादर और मैटरनल ग्रैंडफादर दोनों ही कहते हैं।
तो मोर देन अब हो जाएगा।
आप सर्च कर लीजिए ऑक्सफोर्ड पर जाके या कहीं पर भी देख लीजिए, दोनों को ही कहते हैं, कॉमन सा वर्ड है। लेकिन अब बीपीएससी क्या कंसीडर करेगा वो डिपेंड करेगा। यदि वो more than more than above रखता है तो तो बेस्ट है, तो आंसर डी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आंसर जो यदि बात करेंगे स्पेसिफिक, यदि वो बी भी कंसीडर कर सकता है तो ज्यादा रिलेटिव आंसर जो होगा वो बी होगा। सबसे पास का यदि आंसर देखें तो डायरेक्टली मैटरनल फादर भी, आप मैटरनल ग्रैंडफादर भी इन्हें बोल सकते हैं। तो वैसे तो इस बात पे कंफ्यूजन रहेगा कि बीपीएससी क्या कंसीडर करेगा, क्योंकि समटाइम एग्जामिनर का भी व्यू होता है कि वो किस व्यू से क्वेश्चन पूछ रहा है और वो अपने व्यू को सेटिस्फाई कर लेगा, ठीक है, है ना।
चलिए कोई बात नहीं, मैं बोलते हुए बताता रहूंगा आगे।
तो इसका आंसर डी हो सकता है, डी भी हो सकता है और बी भी हो सकता है। It depends कि वो क्या कंसीडर करता है, क्योंकि दोनों को ही हम ग्रैंडफादर और मैटरनल ग्रैंडफादर कहते हैं, ठीक है। तो समटाइम्स आपको भी पता है कि ये एग्जामिनर के ऊपर डिपेंड करेगा कि सर वो क्या कंसीडर। समटाइम्स ऐसा होता है कि दोनों रिलेटिव आंसर होते हैं, वो एग्जामिनर का पॉइंट ऑफ व्यू अपना रहेगा।
चलिए जरा हिंदी को फटाफट बहुत तेजी के साथ में देख लेते हैं। यहां दिया गया कि किस ध्वनि को अनुस्वार कहा जाता है। अनुस्वार उन ध्वनियों को कहते हैं जो नाक से उच्चारित होती हैं और जो हमेशा स्वरों के बाद प्रयोग की जाती हैं। तो जिन लोगों ने सी लगाया होगा बिल्कुल सही जवाब है। इसमें पूछा गया ससुराल शब्द में प्रत्यय कौन सा है। तो जब भी हमें प्रत्यय निकालना होता है तो सिंपल सा हम काम करते हैं कि मूल जो स्वर है उसको समझ लेते हैं। तो ससुर शब्द में आल प्रत्यय लगेगा तो ससुराल बन जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है। अगले प्रश्न पर देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया इनमें से समास में अंतिम पद प्रधान कौन सा होता। अंतिम पद कह ले या द्वितीय पद प्रधान कह दे, दोनों में से कुछ भी पूछे, चाहे अंतिम पद कहे चाहे जो है द्वितीय पद कहे, दोनों में से कुछ भी कहेगा तो तत्पुरुष समास हो जाता है। वैसे देखा जाए जो द्वंद्व समास है, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। बहुव्रीहि समास क्या होता है? बहुव्रीहि समास में दोनों में से कोई भी पद प्रधान नहीं होता, मुख्य क्या होता है उसका अर्थ प्रधान होता है जो तीसरे के लिए प्रयोग किया जाता है। अब यहां पर चलते अगला क्वेश्चन दिया गया कि अनेकार्थी शब्दों में टीका शब्द क्या होता है। टीका के लिए देखो पताका शब्द प्रयोग किया जाता है, झंडा भी प्रयोग किया जाता है, विवेचन भी प्रयोग किया जाता है। टीका जो शब्द होता है, टीका के कई अर्थ होते हैं। टीका का मतलब होता है झंडा भी होता है, पताका भी होता है, तिलक भी होता है, पाठ भी होता है, टीका का प्रयोग किया जाता है। लेकिन इनमें से जो दिया गया है कोई भी शब्द है पार्थ या फलदान नहीं होता, सिर्फ तिलक बचेगा। तो उपर्युक्त में से एक से अधिक नहीं, बल्कि यहाँ क्या हो जाएगा तिलक, टीका जो लगाया जाता है। बाकी पार्थ सामने नहीं दिया गया, अगर पार्थ है तो बाकी एक बार चेक कर लीजिए, पार्श्व होगा तब भी नहीं होगा। पार्श्व का मतलब होता पीछे, तो टीका पीछे भी नहीं करते हैं। इसके छह सात है लेकिन उनमें से एक भी नहीं दिया गया, एक दिया गया है। अब दिया गया कण है, चिन्ह है तथा शून्य किस एक शब्द का अनेकार्थी है। यहां पर आप देखेंगे पतंग शब्द के लिए कण नहीं प्रयोग किया जाता, चिन्ह और शून्य भी नहीं प्रयोग किया जाता।
भेद जो है, भेद शब्द एक कण के लिए आएगा लेकिन चिन्ह के लिए नहीं आएगा, इसलिए ये वाला पार्ट नहीं होगा, शून्य के लिए भी भेद नहीं आएगा। भाव के संदर्भ में अगर हम बात करते हैं तो भाव के लिए कण इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन शून्य और चिन्ह के लिए नहीं होगा। तो इसका मतलब अगर हम देखें तो उपयुक्त में से कोई नहीं होगा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया, हिंदी में ह्रस्व स्वर की संख्या। तो मूल रूप से ह्रस्व स्वर किसे कहते हैं? ह्रस्व स्वर उसे कहते हैं जिसके बोलते समय हमारे मुख से वायु कम निकलती है। क्या निकलती है? कम निकलती है। हाँ, जिसमें दिया गया हो कम निकलती है, तो कम वाले पार्ट में अगर बात करते हैं तो चार वर्ण होते हैं। कौन सा? आई मतलब छोटा आ, छोटी ई, छोटा उ और री। ये चार वर्ण होते हैं हमारे हिंदी में, और संस्कृत में होते हैं पांच, मतलब एक री और आ जाता है। संस्कृत में पढ़ोगे तो पांच, हिंदी में आपके सिर्फ चार स्वर होते हैं। चार स्वर होते हैं ह्रस्व, और दीर्घ स्वरों में कितनी संख्या होती है? सात। टोटल स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह। और प्लुत स्वरों की संख्या होती है दो। तो कुल मिलाकर के कुछ लोग तेरह भी बोल देते हैं, लेकिन आप ग्यारह याद रखना, आपके पेपर में ग्यारह ही पूछे जाते हैं। अब यहां पर आप लोगों के सामने हिंदी माला में महाप्राण व्यंजन पूछा गया है। महाप्राण व्यंजनों में अगर देखो जो शुरुआत के होते हैं, जहां से शुरुआत की जाती है, जैसे प फ ब भ, तो पहला वर्ड कभी भी महाप्राण में नहीं आता है। और इसको पहचानने का तरीका मैंने बता रखा है। मान लो अगर क ख लिख रहे हैं आप, क ख, अगर आप इसको इंग्लिश में लिख लो तो आपको बहुत आसान हो जाएगा पढ़ना। के से का बनता है जबकि के एस से खा बनता है। अब इन दोनों में से समझ लीजिएगा कि किसके उच्चारण में कम वायु निकलेगी। इसका मतलब क को बोलने में उच्चारण में कम वायु निकलेगी, ख को बोलने में ज़्यादा निकलेगी, तो ये महाप्राण में हो जाएगा, ये अल्प प्राण में हो जाएगा। तो हिंदी वर्णमाला में महाप्राण व्यंजन कौन सा हो जाएगा? क और मतलब ख और घ हो जाएगा। पा यहाँ दिया है तो नहीं होगा, ता से शुरुआत होता है। देखो क च ट त और ये पा, जो शुरुआत के ये पांच वर्ण हैं ये कभी भी महाप्राण में नहीं आते। तो आपका ता कट गया, आपका पा कट गया, तो बचा कौन सा? सिर्फ ए आ जाएगा इसका सही आंसर। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या दिया गया है? हिंदी में ओष्ठ व्यंजन क्या है, अर्थात जो ओठ से उच्चारण किए जाते हैं। तो इस श्रेणी में आते हैं हमारे पा फा बा भा मा, तो इसमें क्या हो जाएगा हमारा? कोई नहीं होगा। संविधान में हिंदी को भारत के राजभाषा के रूप में, देखो राजभाषा के रूप में किसे इस्तेमाल किया जाता है? राजभाषा के रूप में उसी भाषा को रखा जाता है जो हमारी कभी राष्ट्रीय भाषा रही हो। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से लेकर के, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से लेकर के जी क्या दिया है? हम्म ओके, इसमें अगर हम बात करते हैं अठारह सत्तावन के विद्रोह से लेकर के उन्नीस सौ उनचास तक, जब तक कि हमारा संविधान नहीं बना था, उससे पहले हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा थी, लेकिन उसी राष्ट्रभाषा को राजभाषा के रूप में 14 नवंबर, मतलब जो है 14 सितंबर के दिन, इसलिए 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। ठीक है, किसमें? राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। सिंपल है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न इधर साइड में दिया गया है। यहां पर पूछा गया भाषा शब्द जो है संस्कृत के किस धातु से बना है? तो धातु से बनता है भास धातु से। वैसे जो भास धातु है उसके नीचे हलंत लगता है, लेकिन यहां दिया नहीं गया है, जो दिया गया वो यही होगा। अगले पर बढ़ते हैं। यहां दिया पुरानी हिंदी का नामकरण किसने किया है? पुरानी हिंदी का नामकरण में देखो इंसा अल्लाह खां रानी केतकी की कहानी लिखी इन्होंने, और इनकी इस कहानी को जो है हिंदी साहित्य जगत में खड़ी बोली में साहित्यिक ऐतिहासिक कहानियों में नंबर वन पर रखा जाता है, लेकिन इन्होंने पुरानी हिंदी इसका नाम नहीं दिया था। जॉर्ज गियर्सन जिन्होंने अंग्रेजी में हिंदी पूरा हिंदी साहित्य लिखा अंग्रेजी भाषा में गियर्सन ने, और इन्होंने भी पुरानी हिंदी नाम नहीं दिया था। नाम किसने दिया है? चंद्रधर गुलेरी शर्मा ने पुरानी हिंदी का नामकरण किया था। और इन्होंने जो अपभ्रंश से बाद थोड़ी सी विकसित हुई भाषा थी, जो हमारी आज की वर्तमान भाषा से थोड़ी सी अलग है, उसको क्या कहा था? पुरानी हिंदी कहा था। अब बात करते हैं अपभ्रंश के कवि कौन है। देखो यहाँ पर थोड़ा सा है मतभेद। अगर आप रामविलास शर्मा के या दयाशंकर की पुस्तकों पढ़ते हैं तो उनमें आपको पता चलता है कि पुष्पदंत को बताते हैं। लेकिन अगर आप जो ऑथेंटिक किताब जो आपकी यूनिवर्सिटी में चलती हैं, जो रामचंद्र शुक्ल का इतिहास है या राम कुमार शर्मा, राम कुमार वर्मा का जो आलोचनात्मक इतिहास है, उसको आप पढ़ते हैं तो इन दोनों ने स्वयंभू को जो है अपभ्रंश के प्रथम कवि के रूप में स्वीकार किया है। ठीक है, सरहपा या सरपदा के बारे में अगर बात करते हैं, इनके द्वारा यह कहा जाता है जो 700 ईस्वी में इन्होंने हिंदी में अपना साहित्य लिखा था, ये हिंदी साहित्य के प्रथम कवि कहलाते हैं। लेकिन ये इसलिए नहीं माने जाते हैं क्योंकि इस वाले पार्ट में इनका कोई अंश अवेलेबल नहीं है, इसलिए इसको हम नहीं मानेंगे। अब अगले पर चलते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है हिंदी भाषा की उत्पत्ति। तो हिंदी भाषा की उत्पत्ति, अब यहां पर प्रश्न बड़ा ही मतलब समझने वाला है, लास्ट क्वेश्चन है हिंदी का, लेकिन इस बात को समझिएगा, हिंदी भाषा की उत्पत्ति पूछ रहा है। अब ये प्रश्न जो है वैदिक संस्कृत से हिंदी भाषा की उत्पत्ति नहीं हुई है, पाली से हुई है, प्राकृत से हुई है, तो बिल्कुल जी प्राकृत से हुई है। सौरसेनी अपभ्रंश इसका सही उत्तर है। अब क्यों है? वैसे देखो कुछ लोग बताएंगे सर जी सौरसेनी अपभ्रंश इसका सही उत्तर है, लेकिन मैं आपको बताता हूं सौरसेनी अपभ्रंश क्यों नहीं माना जा सकता। क्योंकि हिंदी सिर्फ खड़ी हिंदी की बात, अगर यहाँ खड़ी हिंदी दिया होता तो सौरसेनी अपभ्रंश आता है, लेकिन इसी हिंदी में कितने अपभ्रंश शामिल हैं? तो एक है मागधी, कौन सा है? मागधी अपभ्रंश भी इसी में शामिल है, अर्धमागधी भी इसी में शामिल है, और बाछड़ भी शामिल है और आपका सौरसेनी शामिल है। तो चार प्रकार के अपभ्रंशों से मिलने के कारण इसमें से सर आपके कारण पेपर सबसे बेहतर गया है। चलिए ठीक है, तो ये मेरे लिए खुशी की बात है। अब यहाँ पर समझिएगा, तो हम क्या करेंगे भाई, प्राकृत भी यहाँ उत्तर हो सकता है और सौरसेनी भी हो सकता है, क्योंकि सौरसेनी एक अकेले अपभ्रंश से नहीं हुआ है और भी से हुआ है, तो प्राकृत और अपभ्रंश दोनों मांगेंगे तो उपयुक्त में से अधिक लगाएंगे, ठीक है ना, इसलिए डी लगा रहे हैं। अगर यहाँ स्पष्ट नहीं किया गया है प्रश्न में कि किसके बारे में पूछ रहा, अगर खड़ी हिंदी पूछता, खड़ी हिंदी पूछता तो हंड्रेड परसेंट सौरसेनी था, मतलब पश्चिमी हिंदी जितना भी निकला है पश्चिमी हिंदी सौरसेनी से निकला है। जो आपका लखनऊ से लेकर के या छत्तीसगढ़ में जो बोली जाती है वो मागधी से है। अब यहां पर अगर हम बात करते हैं प्राकृत, तो प्राकृत से आ जाए, वैदिक संस्कृत से डायरेक्ट नहीं आया है। सिंपल है ना, संस्कृत से हिंदी की उत्पत्ति हुई है। वैदिक शब्द अगर यहां संस्कृत लिखा होता तब भी हम सही मान लेते, लेकिन वैदिक संस्कृत लिखा है। वैदिक संस्कृत के बाद तो पाली आती है ना, उसके बाद फिर प्राकृत आता है, प्राकृत के बाद अपभ्रंश आता है, अपभ्रंश के बाद फिर पुरानी हिंदी, पुरानी हिंदी के बाद पुरानी हिंदी को ही कुछ लोग अवहट्ट कहते हैं, और अवहट्ट के बाद फिर जाकर के हमारी हिंदी की शुरुआत होती है। सिंपल है ना। तो चलिए अब अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर कुछ आप लोगों के सामने ये कुछ क्वेश्चन, इसको हम देख लेते हैं जनरल स्टडीज के पेपर को। हिंदी बचा है कुछ क्वेश्चन? अच्छा अच्छा ठीक ठीक है, ओके। देखो जी यहां पर दिया गया है कुछ क्वेश्चन, मेरे ख्याल से मुझे छूट गया था, मैंने ध्यान नहीं दिया। अब देखो यहां दिया हिंदी भाषा का इतिहास पुस्तक के लेखक कौन है, तो हिंदी भाषा इतिहास के पुस्तक जो है रामचंद्र शुक्ल हो जाते हैं। मुझे दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन मुझे याद उसके हिसाब से मैं उत्तर दे रहा हूँ। थोड़ा सा ब्लर आ रहा था, मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ यहाँ पर, लेकिन क्वेश्चन पढ़ करके उसके हिसाब से दे। तो धीरेन्द्र वर्मा का तो कोई लेना देना नहीं, धीरेन्द्र वर्मा का शब्दकोश के रूप में नाम आता है। किशोरी दास वाजपेयी के बारे में बात करते हैं तो इन्होंने कुछ कुछ पार्ट पर इन्होंने अपने वक्तव्य जरूर दिए हैं। पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति, अब देखो प्रश्न अगला क्या पूछा गया, पश्चिमी हिंदी की उत्पत्ति अपभ्रंश से हुई है। अभी मैं बता रहा था, समझा रहा था, तो सौरसेनी अपभ्रंश से हुई है। अर्धमागधी से किससे हुई है? बिहारी हिंदी की उत्पत्ति। और मागधी से क्या हुआ है? यूपी और जो है आ, जो छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में चलने वाली उसकी उत्पत्ति हुई है। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य किसे कहा जाता है? तो प्रथम मतलब खड़ी हिंदी का कुछ लोग राम रामचरित तो मानस तो अवधि में लिखा गया है, कामायनी को लोग मानते हैं, कुछ कुछ लोगों ने, एक दो लोगों ने तर्क दिया है, लेकिन इसका सही उत्तर होता है प्रिय प्रवास, प्रिय प्रवास, ठीक है ना। अगला प्रश्न दिया गया कि हिंदी भाषा के अंतर्गत आने वाली उपभाषाओं की संख्या कितनी है? तो हिंदी भाषा के अंतर्गत उपभाषाओं की संख्या कितनी है? तो पांच होती है। अगर इसको गलत किया ना तो मतलब बिल्कुल भी आपने क्लास नहीं ली है मेरी। तो यहां पर क्या हो जाता है, पांच उत्तर दिया गया है, ठीक है ना। अब आगे चलते हैं। कह रहा नल से बूंद बूंद करके पानी टपक रहा है। प्रश्न आपसे पूछा गया है नल से बूंद बूंद करके पानी टपक रहा, उस वाक्य में बूंद बूंद क्या है? हाँ, टपकना जो है, क्या टपक रहा? पानी। तो किसमें पूछा गया? बूंद बूंद। तो क्रिया तो क्या हो जाएगा? टपकना। विशेषण क्या है? विशेषण के रूप में क्या है यहां पर? विशेषण है पानी का टपकना, बूंद बूंद विशेषण नहीं है, क्रिया विशेषण बूंद बूंद हो जाएगा। तो ये दिया आपने। अच्छा जी, मगही किस उप उपभाषा की बोली है? मगही जानते हो किससे बोली जाती है? मगही, मगही बोल, मगही जो बोली जाती है राजस्थान में नहीं जी, पूर्वी हिंदी में नहीं, मगही बोली जाती है बिहार में। बिहार में तीन भाषाएं हैं, कौन कौन सी है? मगही है, मगही, मैथिली, मैथिली और भोजपुरी, ठीक है ना। ये बिहार में तीन भाषाएं बोली जाती हैं, जिनमें से ये पूछा गया है। अगला पूछा गया है मैथिली के कवि, मैथिली बोली के कवि कौन है? मैथिली में एक ही कवि जो जिन्होंने सबसे ज्यादा नाम कमाया, उनका नाम आपको पता है। तो हिंदी साहित्य का इतिहास ही तो पूछा है जी। यहां पर क्या है? विद्यापति, विद्यापति मैथिली के हैं, नंददास अमीर खुसरो या इनमें से नहीं है। अवधी का लोकप्रिय महाकाव्य कौन सा है? अब लोकप्रिय महाकाव्यों में तो सिंपल सी बात है, रामचरितमानस आता है, लोकप्रिय भी है। मधुमालती मृगावती नहीं है। मधुमालती में आ, प्रेम कहानी है और इसको जो है अवधि के लोकप्रिय गीतों की श्रेणी में नहीं रखते। मेरे ख्याल से सारे हिंदी के खत्म हो गए होंगे और आप लोगों ने लगभग जो है सही उत्तर दिया होगा पेपर में और बहुत ही बढ़िया दिया होगा हिंदी। <clears throat> चलें अगले पर। यहाँ कह रहे हैं हिंदी का इतिहास, हिंदी 1929 रामचंद्र शुक्ल का है, हिंदी भाषा का नहीं है। अच्छा, हिंदी भाषा का नहीं है, ठीक है, एक बार दोबारा से चेक कर लीजिएगा हिंदी भाषा का किसने लिखा है। हिंदी भाषा अलग होती है, हिंदी अलग होता है, मे भी है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो कैसा रहा पेपर आप लोगों ने, जिन लोगों ने दिया है बता दीजिएगा एक बार। ये कह रही हैं निहारिका कह रही हैं जब आता नहीं है तो बताते क्यों हो। अच्छा जी, किसको कह रहे हैं? मुझे कह रहे हैं। हम्म, इजी पेपर था। अच्छा जी, मेरे तो नहीं था, रिवीजन होगा। हाँ, हिंदी सब पास होंगे, बिल्कुल सही है, हिंदी इतना ज़्यादा नहीं आया था, ठीक है। अब चलिए ज़रा जी के जी एस वाले पार्ट पर देख लेते हैं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला कह रहा है Chandrayaan is, Chandrayaan three is not an the important space mission of India. कह रहा, दूसरा क्या कह रहा, Vikram lander and the Probe rover sent with the Chandrayaan three have to not perform their function properly. अगला दे रहा है India is the at fourth place in the list of country that have land in the spacecraft on the moon. अब यहां पर दिया क्या गया है, नीचे ऑप्शन है इसका दिया गया है कि which of the above statement is correct, और इसका सही उत्तर क्या हो जाता है, मतलब यहां पर दो चीजें हैं। बात यह है कि बीच में यह भी बताया गया कि रोवर अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, और साथ में यह भी बताया गया कि ये चौथा स्टेज पर नहीं आता, बल्कि किस पे आता है, चौथे पे आता है ना। तो दो चीजें हो गई, तो इसलिए डी हो गया, एबव हो गया। हम्म। अब यहां दिया गया who built the statue of Mahatma Gandhi installed at the क्या दिया, यूनाइटेड नेशनल हेडक्वार्टर। अभी किसके द्वारा बनाया गया है, तो राम सुतार। अच्छा, अगला देख लेते हैं जरा भाई, भवानी सर, अरे चलो भवानी सर आए नहीं हैं, बैठ के मेरे ख्याल से देख जरूर रहे होंगे। मैं <laughs> सिर्फ क्वेश्चन के आंसर उनके फटाफट बता देता हूं। हाँ चलिए यहाँ पर तो अच्छा मुझे लग रहा फिर इधर से देखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है विच ऑफ द फॉलोइंग, ये कुछ ज़्यादा मिस हो रहा, not among the countries which is Nobel founder
Three countries foundation foundation
अच्छा
invitation policy.
इसका आंसर बता दीजिए।
इसका आंसर डी है सर।
इसका आंसर डी बता रहे हैं, more than the one of above, मतलब जो इतना दिया गया इनमें से एक से ज्यादा है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है,
सब सीधा आंसर आंसर लगा दीजिए।
चलो चलो यहां पर थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, इससे आप मिला लीजिएगा। कह रहे हैं कि भाई which one of the following in not the panel of four जज high court appointment by the Supreme Court, जो हुआ था कोर्ट ऑफ,
ये मणिपुर का
हाँ अगस्त 2023 में, थोड़ा सा साइड में मिट रहा है। यहाँ पर जो दिया गया रिहेबिटेशन इन द मणिपुर में जो दिया गया था, इसका सही उत्तर क्या हो रहा,
इसका सही उत्तर है ए।
ए, मतलब जस्टिस गया सुधा मिश्रा। अच्छा ज्ञान सुधा मिश्रा है, ठीक है।
सही आंसर है क्या
Who become the youngest ever क्या नाम senior world champion and the first Indian to win the individual compound gold medal at the world archery. Archery में किसको दिया गया है भाई? यहाँ पर बर्लिन जो हुआ था जर्मनी में अगस्त 2023 में, तो किसका नाम आ रहा है इसमें? आदिति स्वामी का नाम आ रहा है। आप एक बार चेक कर लीजिएगा अपना भी आंसर। और भाई देखो जीएस वाला पार्ट तो बहुत ज़्यादा मेरा स्ट्रांग नहीं, क्योंकि बहुत दिन से छूटा हुआ है, सर ने बता रखा, बस मैं आपको उत्तर बताते हुए चला जा रहा हूँ। हु क्या दिया?
Organize the Azad
अच्छा थोड़ा सा छोटा करने पर ज़्यादा साफ दिखेगा। Who organised the आज़ाद दस्ता, यहाँ पर दिया गया है, किसके द्वारा दिया गया है? जयप्रकाश नारायण। वैसे मैं पढ़ाते समय बीच में अभी थोड़ी देर पहले मैंने इसको बताया भी था जयप्रकाश नारायण के बारे में, मैंने बताया था आप लोगों को ज़्यादातर जो आपको इस तरह हिस्ट्री के क्वेश्चन दिख रहे हैं वो बिहार से आपको देखने को मिल रहे हैं। अगला क्वेश्चन जो है यहाँ पर दिया गया है, when was the salt movement started in Bihar? Bihar में कब शुरू हुआ था? तो यहाँ पर आप लोगों को पता है कि मार्च अप्रैल, मार्च में वहाँ शुरू हुआ और अप्रैल में यहाँ शुरू हो गया था। अच्छा कमेंट करके ये बता सकते हैं कि किसने शुरू किया था बिहार में? है बिहार में शुरू करने वाला कौन था? नमक तोड़ो कानून जो बनाया गया उसको शुरू करने वाले कौन थे? Which of the cabinet recently approved the mission of Shakti scooter Yojana? Shakti scooter Yojana किसने शुरू किया है? क्वेश्चन नंबर 38 है और इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? हिंदी में बोल तो रहा हूं, हिंदी इंग्लिश दोनों में बोल रहा हूं ना। Which state cabinet जो है recently approve the mission Shakti Yojana? Mission Shakti Yojana को किसने अप्रूव किया है? कौन से स्टेट ने कैबिनेट मिशन का? उड़ीसा ने शुरू किया भाई। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है आप लोगों के सामने दिया गया, which of the following used to the measure, क्या नाम है, क्या लिखा हुआ है? अर्थक्वेक तो समझ में आ रहा है, उधर क्या लिखा हुआ है? अच्छा, इंटेंसिटी जो है उसकी जो तीव्रता मापने के लिए है, उसको मापने के लिए अर्थक्वेक का कौन सा पैमाना यूज किया जाता है मेजर करने के लिए? तो यहाँ पर आपको ये पता होता मरकली जो स्केल होता है, है ना, मरकली स्केल पर नापा जाता है। वो आप लोग तो इस चीज़ को पढ़े ही होंगे, अगर जीएस का पार्ट पढ़ रहे होंगे जीके में, तो भूकंप को मापने के लिए कौन सा प्रयोग किया जाता है, वायु को मापने के लिए कौन सा किया जाता है। जी हाँ, यहाँ पर दिया गया है लीचिंग, है ना, प्रोसेस is related to, इसका क्या होगा उत्तर?
डी।
मोर देन अबव, मतलब रूट ऑफ प्लांट, प्लांट भी बता रहा है, दूसरा दे रहा है रीजन ऑफ हैवी रेनफॉल वाले में दिया जा रहा है। लीचिंग प्रोसेस जानते हो, वो जब पेड़ किसी वन में जाते हो, वन वगैरह में, और वहाँ पर पेड़ पत्ते पौधे इतने ज़्यादा सघन होते हैं जिसकी वजह से हवा नहीं पहुँच पाता है। अगला, how many the state of India have the common border which the Pakistan and Bangladesh. Bangladesh और पाकिस्तान का common border with the Pakistan और बांग्लादेश के साथ में कौन सा, भारत का कौन सा ऐसा,
कितने हिस्से में लगता है वो पूछ रहा है।
वही तो दिया गया है कि how many state of India have common border with the Pakistan and Bangladesh. Bangladesh और पाकिस्तान के बॉर्डर से कितने लगते हैं? तो आपको पता है बांग्लादेश से तो लगता है, इंडिया के कितने राज्य लगते हैं, लगते हैं कि नहीं लगते हैं? बांग्लादेश के साथ में भारत का कोई राज्य लगता है? हाँ, जबकि यहां पर क्या होगा, कोई भी नहीं लग रहा, क्योंकि दोनों को अगर कॉमन पूछ रहा है तो कॉमन में कोई नहीं है। सिंगल सिंगल तो अगर पूछता तो लगते हैं, लेकिन कॉमन कोई ऐसा नहीं, क्योंकि बांग्लादेश हमारा है पूरब में, पाकिस्तान है हमारा पश्चिम में, और इनके बीच में कोई इतना लंबा एरिया नहीं है। अब देखो अगर बात करते हैं which state of India is the highest producer of millets. Millets का पैदावार करने में सबसे ज़्यादा नंबर वन पर कौन है भारत का, कौन सा राज्य है? तो इसका सही उत्तर हो जाता है राजस्थान। भाई देखो आजकल क्या है, आप लोग देख रहे होंगे कि डॉक्टर लोग सलाह देते हैं कि जिसके शरीर में एनर्जी की कमी हो रही है मिलेट्स खाया करो। हाँ, दिया है ड्राइएस्ट प्लेस है, I think सही पढ़ रहा हूं मैं, अगर साफ दिख रहा हो तो देखना। ड्राइएस्ट प्लेस में अगर बात करते हैं तो यहाँ पर दिया गया है बीकानेर और जैसलमेर है और लेह है। अब देखो कैसा ड्राइएस्ट प्लेस है, ड्राइएस्ट प्लेस तो लेह भी आता है, ड्राइएस्ट प्लेस आपका बीकानेर जैसलमेर भी हो जाएगा, लेकिन ये कोल्ड ड्राइएस्ट में आएगा और ये जो है किस में आएगा, हैं? हाँ, अगर यहाँ पर हम पूछते हैं तो जैसलमेर इसका हो जाता है उसमें जो गर्मी के कारण ड्राइएस्ट है। अगर ये ड्राइएस्ट प्लेस में जल से संबंधित पूछता है तो तब भी जैसलमेर आएगा, लेकिन लेह में बरसात ना होने के कारण ड्राइएस्ट है। लेकिन ये कोल्ड पूछा होता तो लेह लद्दाख जाता, कोल्ड शब्द प्रयोग नहीं किया गया इसलिए जैसलमेर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है दिया गया है विच ऑफ द फॉलोइंग क्या है जायद क्रॉप्स। देखो रबी खरीफ आप सुने होंगे, रबी खरीफ, हाँ पाकिस्तान, पंजाब और राजस्थान, गुजरात। लेकिन बेटा आप ये तो समझो ना कि वो कॉमन बॉर्डर नहीं है, जो कॉमन शेयरिंग नहीं है ना, दोनों की कॉमन जो शेयर करते हैं वैसा नहीं। चलो अगला देखते हैं, विच ऑफ जैद क्रॉप्स क्या है? मूंग है, है वाटरमेलन है। जायद में जानते क्या जो गर्मी के मौसम में फ्रूट, खीरा, ककड़ी, तरबूज, तरबूज वो सब है। अब अगला प्रश्न देखते हैं, यहां दिया गया है हम्म 45 का हो जाता है ए। ये पूछा गया है Magadh and Anga plains are the part of following. Magadh और अंग वाला जो पार्ट था सोडस महाजनपद से क्वेश्चन पूछा गया आपका, इसका सही। Himalayan brown beast, wild Asiatic buffalo, desert for the example of किसका है ये, किसमें आ जाता भाई? देखो रेड सूची के अंतर्गत डेंजरस एंड इनडेंजरस की सूची बनाई जाती है और इसका सही जवाब क्या हो जाता है हमारा? अगले पर बढ़ते हैं, मेरे ख्याल से अब ऊपर चलना पड़ेगा। हाँ, ये दिया राजकुमार शुक्ला। राजकुमार शुक्ला जो दिया गया है, which leader come to Bihar and lead the movement. अब आपको पता है राजकुमार शुक्ला ही थे जो जाकर के महात्मा गांधी से आग्रह किए थे कि हमारे यहां आओ और क्या करो। तो इसका मतलब क्या है उत्तर? तो इसका मतलब यहां महात्मा गांधी दिया ही नहीं गया है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न दिया गया है, who wrote the book Indian divide, और इसका जो इन्होंने लिखा है प्रथम राष्ट्रपति जो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, who the started home rule league. Home rule league में कौन स्टार्ट किया था भाई? अब आपको यहां पर अब देखो, यहां पर एनी बेसेंट का नाम दिख रहा कहीं? एनी बेसेंट, ठीक है। होम रूल लीग तो लीग जो है उन्हीं के द्वारा स्टार्ट किया गया था। Who among the following India's activities participated in the salt satyagraha in Bihar. अब यही थोड़ी देर पहले मैंने क्वेश्चन पूछा था कि बिहार में किसने शुरू किया था, आपने उत्तर नहीं बताया अभी तक। किसने किया था शुरू बिहार में? तो इसका उत्तर यहां पर जो दिया गया है तो यहां पर मिल करके लोगों ने किया था, ठीक है ना। तो गौरीदास और कौन थे? मीरा देवी। तो इसका मतलब ये वाले पार्ट में हमारा दोनों हो जाएगा। समझ गए? नहीं समझे तो समझ लेना बाद में। अब यहां मैथ के क्वेश्चन है, नहीं किसका है ये?
वही है क्या
करंट जीव के वाला है,
History movement
Who wrote the need,
Neel Neel
अच्छा नील दर्पण किसके द्वारा लिखा गया है? Play the Neel Darpan, describe the flight of indigo cultivation of Bengal and Bihar. Neel Darpan जो लिखा गया है तो यहाँ पर आप महात्मा गांधी के द्वारा तो, और ये जो लिखा गया है दीनानाथ बंधु,
दीन बंधु
अच्छा दीना, अच्छा ठीक है दीन बंधु, हाँ एक तो साफ दिख भी नहीं रहा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, who established the branch of, क्या दिया है, अनुशीलन समिति के बारे में पूछा गया। अनुशीलन समिति जो है ये पटना में किसने शुरू किया था? 1913 में। किसने दिया था अभी? सचिंद्रनाथ सान्याल ने। अगला पूछा गया है Gaya session of Indian National Congress was held in year. Gaya जो गया सम्मेलन किया गया था कांग्रेस का, वो किया गया था 1922 में। और आपको पता है 1922 का ही समय था जो लखनऊ वाला भी शुरू किया गया था एक बार लखनऊ में। अगला देखते हैं, यहां दिया है the nationalist daily newspaper of Indian National started in publication. चलो जी 1931, ये देखो बच्चों ने मैथ लगा रखा है यहाँ पे बहुत ही। Which of the following can not be the probability of even, किससे रिलेटेड है ये? मैथ से संबंधित, तो फटाफट उत्तर ही बताना पड़ेगा मुझे। डी हो जाता है, दिया है आयुष सर ने उत्तर भाई इसका मोर देन एबव, मतलब दो से दो हैं इसमें, एक उत्तर नहीं है। अगला दिया गया है the circle, हाँ, a cycle is sold again the sixty percent had it with the sold of hundred rupees more than gain and would, यहाँ पर प्रॉफिट के साथ में बेचना है ढाई हज़ार रुपये पच्चीस सौ रुपये में। भाई पच्चीस रुपये में साइकिल दिलवा दिया है, आप ले लीजिएगा।
फिफ्टी सेवन
फिफ्टी सेवन का क्या है? 312, बच्चे ने बिल्कुल सही उत्तर दिया है। Find the point of Y axis पर, और यहाँ पर एडिसेंट इक्व, अच्छा बी
फिफ्टी नाइन
फोर फिफ्टी नाइन का राइट एंगल बच्चे ने लगा रखा है, वेरी गुड, जिसने भी दिया है बहुत सही जवाब दिया है। 60 का ए देख लो जी, 60 इरेशनल नंबर पूछा गया है।
सिक्सटी, अच्छा नीचे इधर है, सिक्सटी वन में आंसर आ रहा दस। आप ऑप्शन में देख लीजिएगा कि दस किसका आंसर आ रहा है, अपने आप मिला लीजिएगा, आपके ऑप्शन में दिख जाएगा। सिक्सटी टू का क्या दिख रहा है? सिक्सटी टू का दिख रहा है एक सौ छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर है, तीन सौ छत्तीस है, तीन सौ छत्तीस सेंटीमीटर। चलो अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तिरसठ का क्या होगा? ऑन the rainy day
चौंसठ चौंसठ तिरसठ
है तिरसठ ड्राई।
चौंसठ
चौसठ का हो जाता है बी सुपर सल्फर डाइऑक्साइड दिया गया है। साइंस का कुछ क्वेश्चन दिख रहा है। पैंसठ का ए दे रहा है रिडक्शन, इसका उत्तर होगा रिडक्शन। बोल रहा हूं और लगा कुछ और रहा हूं। छियासठ का हो जाता है सी अल्फा रेज। अगला दिया गया है सिक्सटी सेवन में एन स्क्वायर जा रहा है और सिक्सटी एट का क्या है थ्री। लगभग बच्चे ने सही उत्तर दिया है यहाँ पर। एक बार मैं इधर देख लेता हूँ। सिक्सटी नाइन का देखो, हाँ नेफॉर्न है। सेवेंटी का हो जाता है बी। तो भाई इस तरीके से आपने ज़्यादातर मिला लिया है और बाकी एक्सप्लेनेशन इसका जो है सभी टीचर आएंगे आपका बिल्कुल इसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। अपनी तरफ से हमने ट्राई किया है जितना भी सब्जेक्ट अभी आप लोगों के लिए है। और देखो इसका जो सोल्यूशन है, इसका जो सोल्यूशन है वो आपके मेंटोर्स के द्वारा, मतलब आपके टीचर्स के द्वारा अगर हम कहें तो ये चीज़ आपको मिल जाएगी और इसका सोल्यूशन आप लोगों को दिख जाएगा। तो इसके सोल्यूशन के लिए आप क्लासेज में जुड़ते रहिएगा, सारा डिटेल में सोल्यूशन करेंगे। मैथ, हिंदी, इंग्लिश जो भी पार्ट है इसका सारा का सारा सोल्यूशन हम आप लोगों को कल से करवाना शुरू कर देंगे। अच्छा, बैचेज जो है बहुत सारे स्टोर पर आ चुके हैं। देखो जिन लोगों ने पढ़ाई की है, सिंपल सी बात है, जो हमारे यहाँ से पढ़ाई की है वो तो खुद ही बताएंगे, अपने दोस्तों के साथ में साझा करेंगे ही, क्योंकि इतना मुझे विश्वास है जो आज का पेपर देकर आए होंगे और उसके बाद उनको पता चल गया होगा, वो हंड्रेड परसेंट जो है ज़रूर आप लोगों को। तो एक मिनट मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ, थोड़ी देर आपको वेट करना पड़ेगा, हम तो आपके लिए वेट करते ही है ना, तो आपको भी तो वेट करना पड़ेगा ना। हम्म, आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मैं दे रहा हूँ जिसको देख लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए फटाफट तेज़ी के साथ में। देखो कुछ बैचेज हम लोगों ने आप लोगों के लिए निकाले हैं, अगर आप इनका भरपूर उपयोग करना चाहते हैं, अपनी तैयारी करना चाहते हैं, तो ये आपको काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। जैसे कि आप देखिएगा वर्ग 9-10 के लिए आपको मिल रहा है यहाँ पर कंप्लीट मैथ का बैच है, फिजिकल एजुकेशन का है, संस्कृत का है, इंग्लिश का मिल जाता है, हिंदी का भी बैच मिल जाता है, इसमें नाइन टू टेंथ का आपको बैच मिल जाता है। हम्म, ठीक है। और इस वाले पार्ट में अगर बात करते हैं, बिहार शिक्षक भर्ती है, कंप्लीट बैच आपको देखने को मिल जाता है। सोशल साइंस का बैच आप लोगों को मिल जाता है यहाँ पर, वेरी गुड। और भी मैं दिखाता हूँ आप लोगों के लिए, इलेवन ट्वेल्थ का भी बैच आपको दिख रहा है। इलेवन ट्वेल्थ के बैच में अगर आपको दिख रहा है तो हिंदी पीजीटी का बैच है यहाँ पर दिख रहा है, और हिस्ट्री का भी बैच है, सेम वैसे ही आपका यहाँ पर इलेवन ट्वेल्थ का भी बैच दिख रहा है, आपको मैं दिखा रहा हूँ। सिक्स टू एट्थ का भी बैच दिख रहा है आपका, सब्जेक्ट के हिसाब से मैथ है, इंग्लिश है, जो भी तैयारी कर रहे हैं, कंप्लीट सोशल साइंस है, हिंदी का भी बैच दिख रहा है और आपको संस्कृत का भी बैच दिख रहा है, ठीक है ना। ये बैचेज आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल रहे हैं। अब इस वाले पार्ट में हम बात करते हैं कि अगर आप इस बैचेज को ख़रीदना चाह रहे हैं तो आप जो भी बैच परचेज करना चाहते हैं कोड वाई वन सेवन एट लगा करके आप इनको ले सकते हैं बहुत ही सिंपल वे में। नहीं तो अड्डा की साइट पर आप विजिट करेंगे, वहां जा करके आप परचेज कर लेना। आज की डेट में बहुत ही बढ़िया और नए तरीके से तैयारी करिए। अपने पेपर को देख करके आप लोग समझ ही चुके होंगे कि भाई पेपर कैसा रहा और क्या तैयारी हमें करनी है। तो मैं छोटी सी यही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ और आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व करवाई दिया है। तो मिलेंगे हम फिर कल की क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।